मोदी के खिलाफ nitish kumar को आगे करने के लिए अब lalu prasad yadav न सिर्फ बयानबाजी कर रहे हैं, बल्कि बड़े-बड़े इंडिया गठबंधन के नेताओं से Phone पर बातचीत भी कर रहे हैं। दरअसल आपको बता दें कि इंडिया गठबंधन की चौथी बैठक के बाद अब lalu prasad yadav ने इंडिया गठबंधन के कई बड़े नेताओं से Phone पर बातचीत की है और nitish kumar को indiaalliance का संयोजक बनाने की पटकथा जो है वो तैयार कर ली है। विपक्षी दलों की गठबंधन indiaalliance को जल्द ही संयोजक मिल सकता है। जो संभावना बन रही है उसमें यही अंदाजा लगाया जा रहा है कि nitish kumar के नाम पर मोहर लग सकती है। congress हाईकमान ने इस बारे में jdu प्रमुख nitish kumar और rjd सुप्रीमो lalu prasad yadav से Phone पर बातचीत भी कर ली है। इससे पहले दिल्ली की चौथी बैठक के बाद congress नेता rahulgandhi ने nitish kumar को Phone किया था और उनसे बातचीत की थी। कहा यह भी जा रहा है कि congress अध्यक्ष mallikarjunkharge को indiaalliance का चेयरपर्सन बनाया जा सकता है। indiaalliance से जुड़े सूत्रों के मुताबिक nitish kumar को गठबंधन का संयोजक यानी कन्वेनर नियुक्ति किए जाने की पटकथा जो है वो लिखी गई है। इस फैसले पर अंतिम मुहर इस सप्ताह होने वाली वर्चुअल मीटिंग में लगाई जाएगी। कहा जा रहा है कि इस वर्चुअल बैठक में अन्य सहयोगी दलों का भी समर्थन जो है वो मिल सकता है। तो nitish kumar के नाम पर मुहर लगेगी, चूंकि indiaalliance में कुल 28 पार्टियां हैं। ऐसे में lalu prasad yadav जो rjd सुप्रीमो है, उन्होंने भी अब पूरी तरीके से कमान अपने हाथों में ले लिया है। एक एक करके तमाम इंडिया गठबंधन के बड़े नेताओं से बातचीत कर रहे हैं और nitish kumar के नाम पर सहमति दिलाने के लिए उनसे आग्रह कर रहे हैं। देखिए, अब congress भी तैयार हो गई है। ऐसे में ताजा जानकारी आ रहा है सूत्रों के मुताबिक कि lalu prasad yadav ने उद्धव ठाकरे, ममता बनर्जी से Phone पर बातचीत की है और उन्हें बताया है कि जो congress प्रस्ताव रखेगी उस पर सहमति जो है आपको देना है। congress की तरफ से mallikarjunkharge वर्चुअल मीटिंग में जुड़ेंगे और वो प्रस्ताव रखेंगे nitish kumar के नाम पर संयोजक बनाए जाने को लेकर। चूंकि चर्चा कि nitish kumar नाराज हो गए, nitish kumar indiaalliance से बाहर जा सकते हैं, भारतीय जनता पार्टी के साथ फिर से दोस्ती कर सकते हैं, तो ऐसे में झटका सबसे ज्यादा किसी को लगेगा तो वो नाम Tejashwi Yadav है। क्योंकि lalu prasad yadav ने जो ख्वाब और सपना देखा है तेजस्वी को मुख्यमंत्री बनाने का, वो ख्वाब और सपना अधूरा रह जाएगा अगर nitish kumar साथ छोड़ देते हैं तो। ऐसे में lalu yadav भी नहीं चाहते हैं कि किसी भी हाल में nitish kumar indiaalliance को छोड़कर भारतीय जनता पार्टी के साथ जाए, nda में वापसी करे। क्योंकि अगर वो ऐसा करते हैं तो सबसे बड़ा नुकसान rjd को होगा, Tejashwi Yadav को होगा और lalu prasad yadav को होगा। इसीलिए lalu yadav भी अब पूरी मजबूती के साथ nitish kumar को दिल्ली की राजनीति की ओर भेजने के लिए हर संभव प्रयास कर रहे हैं। हालांकि यह भी है कि प्रधानमंत्री उम्मीदवार होना एक अलग बात होती है और संयोजक होना एक अलग बात होती है। क्योंकि संयोजक बनाए जाएंगे तब भी कोई ना कोई उम्मीदवार, कोई ना कोई चेहरा जो है वो बन सकता है। अब तक कई नेता इस देश की राजनीति में, गठबंधन की राजनीति में संयोजक बनाए गए, लेकिन वो प्रधानमंत्री के उम्मीदवार नहीं हुए। ऐसे में जो चर्चा है और जो jdu की चाहत है कि nitish kumar की जो छवि है, उनके छवि के अनुसार से अगर मोदी को टक्कर देना है तो फिर nitish kumar को प्रधानमंत्री का चेहरा विपक्षी पार्टियों को स्वीकार करना चाहिए। अगर ऐसा होता है तो फिर इंडिया गठबंधन के लिए 24 की लड़ाई आसान हो जाएगी। अगर ऐसा नहीं हुआ तो फिर narendramodi के लिए 24 की लड़ाई काफी आसान हो सकती है। तो इसीलिए अगर टक्कर देना है तो फिर nitish kumar को स्वीकार करना होगा, जिस बात पर congress पार्टी फिलहाल जो है वो सहमति जताती नहीं नजर आ रही है। हालांकि congress भी अब तैयार हो गई है कि राष्ट्रीय संयोजक nitish kumar को बनाया जाए, Nitish indiaalliance के कन्वीनर होंगे। इसकी पटकथा अब लिखी जा चुकी है। lalu prasad yadav एक एक करके तमाम नेताओं से बातचीत कर रहे हैं और उन्हें nitish kumar के नाम पर सहमति देने के लिए आग्रह कर रहे हैं। हालांकि सब कुछ इंडिया गठबंधन की अगली बैठक जो पांचवी वर्चुअल मीटिंग के जरिए बैठक होगी उसमें तय होगा और उससे जो खबरें निकलेगी और देश और Bihar की राजनीति के लिए एक बड़ी खबर साबित हो सकती है।